जमाना था कि मेरे घर में दस्तरखान बिछता था, मगर मैं होटलों में आजकल रोटी बनाता हूँ।
हाय हाय, क्या बात है, वाह।
जमाना था, बात अगर आपके बीच से, आपके पास से गुजर जाए तो मुझे संकेत कर देना कि जमाना था कि मेरे घर में दस्तरखान बिछता था, मगर मैं होटलों में आजकल रोटी बनाता हूं। और जो शीशा दिल का तोड़ा था मोहब्बत में कभी तूने, उसी शीशे को पिघला कर तेरी चूड़ी बनाता हूं।
हाय हाय, क्या बात है, क्या बात है भाई, वाह वाह वाह, क्या बात,
उसी शीशे को पिघला कर, उसी शीशे को पिघला कर तेरी चूड़ी बनाता हूं। और घुटन अहले सियासत की कहीं घर में न घर कर ले, हर एक दीवार में छोटी सी एक खिड़की बनाता हूं।
वाह, आय हाय, क्या बात है, क्या बात है, इसे खिड़की बनाता,
हर एक दीवार में छोटी सी एक खिड़की बनाता हूं। तो मित्रों, ये जो कवि हैं, ये जो कलाकार हैं, ramesh borana साहब जैसे साथी, ये समाज चेता लोग हैं, रमेश शाह साहब जैसे, ये अपनी कलाओं के माध्यम से, अपने काम के माध्यम से दीवार में छोटी-छोटी खिड़कियां बनाने का काम करते हैं ताकि आम आदमी को ताज़ा हवा का झोंका मिल सके। ये कविता का काम है।
क्या बात, क्या बात है, क्या बात भाई, वाह,
एक बार जोरदार तालियां बजाएं इनके लिए। मित्रों, एक दो शेर आपके बीच में रखता हूं। देखिए आप कि यहाँ पर ashok chakradhar साहब, बालकवि बैरागी साहब, shalish lodha साहब यहाँ पे विराजे हुए हैं।
स्वागत है,
मैं कहना चाहता हूं कि एक भी व्यक्ति हमारे बीच में चेतनावान हो, ऊर्जावान हो, पूरे परिवेश को चेतनावान बना देता है।
स्वागत है, स्वागत,
मैं समर्पित करता हूं शेर दादा को कि सुर्ख फूलों में, सुर्ख फूलों में किसी त्योहार को जिंदा किया, सुर्ख फूलों में किसी त्योहार को जिंदा किया, एक तितली ने सभी के प्यार को जिंदा किया।
स्वागत, वाह, आय हाय, क्या बात है दिनेश भाई, क्या बात है।
एक तितली ने सभी, ये अंधेरे से आवाज आ रही है, मुझे आपके चेहरे नहीं दिख रहे हैं, पर मैं आपको नमस्कार करता हूं, आपको नमन करता हूं
नहीं नहीं, ये पूरा संयुक्त मोर्चा, हम्म, स्वागत है,
कि सुर्ख, सुर्ख, सुर्ख चेहरे पर एक तितली ने सभी के प्यार को जिंदा किया। और तुम हुए सागर तो मैं भी एक बादल की तरह, तुम हुए सागर, तुम हुए सागर तो मैं भी एक बादल की तरह, मिट गया मिटकर नदी की धार को जिंदा किया, मिट गया मिटकर नदी की धार को जिंदा किया।
आय हाय, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात,
और मित्रों, मॉडर्न सेंसिबिलिटी गजल की भाषा में किस तरह से बात करती है, मिट गया मिटकर नदी की धार को जिंदा किया।
वाह वाह दिनेश,
और बागबां से आपने फूलों की कीमत पूछकर, बागबां से, बागबां से आपने फूलों की कीमत पूछकर खुशबुओं के देश में बाजार को जिंदा किया, खुशबुओं के देश में, खुशबुओं के देश में बाजार को जिंदा किया।
वाह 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 वाह, बाजार
मित्रों की लो गजल की एक क्षमा अभी आपके बीच में आ गई हैं, ana dehlvi साहब, इनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और इनके सम्मान में एक मतला पढ़ता हूं, सुने आप, पढ़ता हूं कि लो गजल की एक शमा चुपचाप जलने आ गई। गजल संकेत की भाषा में बात करती है, संकेत समझ जाना, आनंद आएगा आपको कि लो गजल की एक शमा चुपचाप जलने आ गई और बर्फ तेरी याद की मन में पिघलने आ गई, मन में पिघलने आ गई।
स्वागत स्वागत है। वाह।
और सुने कि ये हवा दिन भर तो आवारा धुएं के साथ थी। शेर देखना सर कि ये हवा, ये हवा दिन भर तो आवारा धुएं के साथ थी, शाम को ये बाग में कपड़े बदलने आ गई।
वाह हाय, वाह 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 वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
ये हवा, ये हवा दिन भर तो आवारा धुएं के साथ थी, शाम को ये बाग में कपड़े बदलने आ गई। और अब तो चेहरों पर तुम्हारे झुर्रियां कुछ तो दिखें, अब तो चेहरों पर तुम्हारे झुर्रियां कुछ तो दिखें, अब तुम्हारे आईनों की उम्र ढलने आ गई, अब तुम्हारे आईनों की उम्र ढलने आ गई, अब तुम्हारे आईनों की उम्र ढलने आ गई।
झुर्रियां
और गफ्फार साहब शायद कुछ आईनों के शेर के बारे में कुछ कह रहे हैं मुझे, मैं बाद में बात कर लूँगा उनसे। मित्रों, मैं कहना चाह रहा हूँ कि शहर की रात में सड़कों पे इतने डर निकलते हैं, सुने आप, कि शहर की रात में सड़कों पे इतने डर निकलते हैं, सुबह अखबार के पन्ने भी खून से तर निकलते हैं।
आय हाय, वाह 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 वाह,
शहर की रात में सड़कों पे इतने डर निकलते हैं, सुबह अखबार के पन्ने भी खून से तर निकलते हैं। और हमारी जिंदगी में क्यों बता वो मोड़ आते हैं, हमारी जिंदगी में क्यों बता वो मोड़ आते हैं, वो मोड़ आते हैं जहां आकर के सारे दोस्त बाजीगर निकलते हैं, जहां आकर के सारे दोस्त बाजी बाजीगर निकलते हैं।
क्या बात है, वाह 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 वाह, बहुत सुंदर,
और मोहब्बत का एक शेर आपके बीच में रखता हूं मित्रों, प्रेम का शेर आपके बीच में रखना चाहता हूं। मोहब्बत कबीर कह गए ढाई अक्षर की बात, नया कुछ हो नहीं सकता था, नया हो सकता था तो सिर्फ कहने का तरीका हो सकता था। इस कहन पर मैं आपका आशीर्वाद चाहूंगा। शेर पढ़ता हूं कि जहां आकर के सारे दोस्त बाजीगर निकलते हैं और किसी दिल को कभी भी तुम ना अपना घर समझ लेना, किसी दिल को, किसी दिल को कभी भी तुम ना अपना घर समझ लेना, ना अपना घर समझ लेना।
वाह,
ये घर ऐसा जिसे खोलो तो घर में घर निकलते हैं।
आय हाय, क्या बात है दिनेश भाई, क्या बात है, वाह, बहुत सुंदर,
किसी दिल को, किसी दिल को कभी भी तुम ना अपना घर समझ लेना, ये घर ऐसा जिसे खोलो तो घर में घर निकलते हैं। और गली ये प्रेम की है, द्वार इसका सांकरा कबीरा।
वाह, प्रेम की है द्वार,
गली ये प्रेम की है, द्वार इसका सांकरा कबीरा।
निकलते हैं जो इससे वो झुकाकर सर निकलते हैं, झुकाकर सर निकलते हैं।
हाय हाय, वाह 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 वाह।
और मित्रों, एक खुददारी का शेर आपके बीच में रखना चाहता हूं। झुकाकर सर निकलते हैं, मैं इसी सरजमी का बेटा हूं, आपके पास से शुरू से ही आता हूं। झुकाकर सर निकलते हैं और वहां आकर के मैं चुपचाप वापस लौट जाता हूं। शेर, शेर निवेदन कर रहा हूं कि वहां आकर के मैं, वहां आकर के मैं चुपचाप चुपचाप वापस लौट जाता हूं, जहां आकर के अक्सर चींटियों के पर निकलते हैं।
वाह, स्वागत है, स्वागत। हाय हाय, वाह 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 वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
वहां आकर के मैं चुपचाप वापस लौट जाता हूं, जहां आकर के अक्सर चींटियों के पर निकलते हैं।
चुपचाप लौट जा।
और अंतिम शेर निवेदन कर रहा हूं कि छिले तितली के पंखों को जो देखा तो समझ पाया, छिले तितली के पंखों को जो देखा तो समझ पाया, ये रास्ते फूल के कांटों के घर होकर निकलते हैं, ये रास्ते फूल के।
वाह वाह, हाय हाय, क्या बात है, क्या बात है।
मैं तो चार पंक्तियां आपको और एक मुक्तक सुना देता हूं, एक दो मुक्तक सुना करके मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं।
स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है,
सुने आपकी इतने सारे सूर्य इस मंच पर हैं, काव्य के कहना चाहिए कि आफताब इस मंच पर है। मैं चार पंक्तियां आपके बीच में रखता हूं। देखिए आप
स्वागत है दिनेश भाई, स्वागत।
कि फूल बगिया में कोई खुशबुएं लाया ही नहीं। यहाँ पे जो मेरे युवा साथी बैठे हुए हैं, हाँ, जो मोहब्बत में डूबे हुए लोग हैं, डूब के सुने आनंद आएगा। हाँ, ये मोहल्ला सजीव रहे, जागृत रहे तो थोड़ा ये भी समझ जाएंगे। सुने आप, सुने, आपको सलाम करता हूं। सुने कि फूल बगिया में कोई खुशबुएं लाया ही नहीं, आज भंवरों ने भी ठुला के सुनाया ही नहीं, कि उसको मालूम था तू आ रहा है घर मेरे।
वाह।
और ये पंक्ति संभालना मित्रों, कि उसको मालूम था तू आ रहा है घर मेरे, चांद ये सोच के छत पर मेरी आया ही नहीं, चांद ये सोच के छत पर मेरी आया ही नहीं।
वाह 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 वाह,
और आखिरी चार पंक्तियां मैं पढ़ना चाहता हूं। मैं कहना चाहता हूं, आपने सुना पड़ा होगा कि कागज के फूल से खुशबू नहीं आ सकती। मैं कोशिश करता हूं कि कागज के फूल से खुशबू ले आऊं। पंक्ति सुने आप कि एक मोहब्बत ही तो पैगाम लिखा था मैंने।
स्वागत है, स्वागत।
किस तकनीकी, तकनीकी से खुशबू आई है वो देखना आप।
वाह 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 वाह
कि एक मोहब्बत ही तो पैगाम लिखा था मैंने, सच कहूं तुमको नहीं काम लिखा था मैंने, एक मोहब्बत ही तो pegaam लिखा था मैंने।
वाह वाह।
सच कहूं तुमको नहीं काम लिखा था मैंने, कि फूल कागज के यूं महके किया गए भंवरे। और फिर समर्थन देना मित्रों, कि फूल कागज के यूं महके किया गए भंवरे, कागजों पर जो तेरा नाम लिखा था मैंने।
वाह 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 वाह।
कागजों।